मोकामा में एक कार्यक्रम के दौरान Bihar प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी को विरोध का सामना करना पड़ा। चर्चा छिड़ी कि आखिर सम्राट चौधरी के विरोध के पीछे कौन है, किसने साजिश की। पशुपति पारस ने बड़ा आरोप लगाया और कहा कि सम्राट चौधरी पर हमला कराने वाला Bihar के नेता हैं और वो कौन नेता हैं, इस पर भी उन्होंने चर्चा की। दरअसल सम्राट चौधरी पर हमले के पीछे चिराग पासवान का हाथ बताया गया। पशुपति पारस की तरफ से यह आरोप लगाए गए कि चिराग पासवान ही इसके पहले वहां गए थे और उन्हीं की वजह से ये हुआ है। साथ ही चिराग पासवान पर पशुपति पारस की पार्टी के प्रवक्ता ने आरोप लगाया कि चिराग पासवान के कार्यालय में इस तरह की घटनाएं होती हैं। पिछले बार पशुपति पारस का विरोध हुआ था और वो भी सुनियोजित थी और इस बार सम्राट चौधरी का ये विरोध इसलिए कराया जाता है ताकि वहाँ कोई और नेता नहीं पहुँचे और चिराग उस भीड़ का फ़ायदा उठाएं, उस भीड़ में जितने भी लोग जुटे हैं उनका फ़ायदा उठाएं। आरोप तो यह भी लगा कि चिराग पासवान सार्वजनिक स्थान पर पहुंचे और वहां जो भीड़ थी उसको लेकर उन्होंने कहा कि ये सारी भीड़ उनके लिए आई है। अब इन तमाम चीज़ों को लेकर खुद चिराग पासवान का बड़ा बयान सामने आया है। चिराग पासवान ने कल पार्टी की एक महत्वपूर्ण बैठक बुलाई और तमाम नेता मौजूद थे। उसके बाद चिराग से जब ये सवाल पूछा गया तो उन्होंने स्पष्ट किया कि Bihar में किसी का विरोध कहीं होता है और छिटपुट घटनाएं होती हैं तो ये जनभावना है। सम्राट चौधरी पर हमले को उन्होंने जनभावना बताया, लेकिन उन्होंने कहा कि इसकी मैं निंदा करता हूं और सम्राट चौधरी का विरोध उस कदर नहीं हुआ जिस कदर पशुपति पारस की हुई थी। उन्होंने कहा कि छिटपुट घटनाएं हुई और जो लोग आरोप लगा रहे हैं वो लोग क्यों नहीं गए। दरअसल पशुपति पारस पर आरोप था कि पशुपति पारस वहाँ क्यों नहीं गए। पिछले बार जब पशुपति पारस का विरोध हुआ था तो उसके बाद पशुपति पारस ने जाना मुनासिब नहीं समझा और इसी को लेकर चिराग पासवान ने एक बार फिर से सवाल खड़ा किया है और इन्हीं सवालों के साथ चिराग ने स्पष्ट कर दिया है कि वहाँ जो हमला हुआ उसमें किसका हाथ है, कौन है। कहीं ना कहीं चिराग पासवान ने स्पष्ट तौर पे कह दिया कि वहाँ पे जनता जो जुटी थी उनकी जनभावना है, इस विरोध के पीछे हमारी कोई मंशा नहीं है और ना ही हमारा कोई श्रेय है। लेकिन पशुपति पारस पर भी उन्होंने आरोप लगा दिया। बात की जाए तो सम्राट चौधरी पर हमले का आरोप प्रत्यक्ष रूप से चिराग पासवान पर लगाया गया है और कहीं ना कहीं चिराग को लेकर ये चर्चा अब Bihar में शुरू हो गई है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।